Hello friends, welcome to my channel दोस्तों आज की जो वीडियो है कुछ अलग टाइप का वीडियो है लेकिन आपका बहुत ज़्यादा काम आ सकता है ये वीडियो दोस्तों हम लोग बहुत ज़्यादा लोग वाटसाप का यूज करते हैं और वाटसाप में एक प्रॉब्लेम ये आता है जब भी कोई भी आपका दोस्त आपको मैसेज करता है किसी भी पिक्चर को यहाँ पे भेजता है वाटसाप में तो वो डाइरेक्ट आपका जो मेमोरी होता है आपका जो स्टोरीज होता है फोन का वहाँ पे जाके सहीब हो जाता है इससे कि हमें बहुत जाद दिक्कत आता है क्योंकि ऐसे ही फालतों का चीज़ों से हमारी जो memory होता है जो storage है phone का वो बिल्कुल full हो जाता है और बार-बार हमें उसे delete करना पड़ता है तो friends आज किस वीडियो में आपको इसका solution देने वाला हो WhatsApp का ऐसा एक setting है जाना पड़े का मेरी mobile की screen पे तो चलिए जाके देखते हैं वीडियो कर अच्छा लगे तो एक like ज़रू कर दाना चैनल में ने हैं तो इस चैनल को subscribe ज़रू कर दाना जो कि इससे हमें motivation भी वीडियो बनाने का बहुत जाद मिलता है चलिए हम देखते हैं कैसे हमी settings को on कर सकते हैं दोस्टों में यहां पर मेरा WhatsApp है उसे में open करे मैं आपको वो setting बल ओप्शन दिखा लता हूं चले में यहां मेरा WhatsApp वो सो open कर दोता हूं यहां पर आपको मिलेगा chat's का option इसके बाद status मिलेगा, इसके बाद यहाँ चैट पर जाके मिलेगा, यहाँ पर रखना है, और इसके बाद जो जो यहाँ पर मैं सेटिन दिखांगा, वो आप करो, तो आपका जो वीडियो याँ फोटो जो भी यहाँ पर कोई लू बेजते हैं, अगर तो वो आपकी जो phone memory friends व इसके बाद आपको यहां पर जब ऊड़िदस कुछ को 강ा है media visibility के यह देखे मेरा on है अगर यह आपका on रहेगा दोस्तों तो सारा आपका जो है यहापे जो storage होगा आपकी memory में तो इसको मैं यहापे off कर लेता हूँ तो इस setting को अगर आप सही कर लेता हो बाई सिर्फ यह की setting है तो आपका जो काम हो जाएगा आपका कोई भी यहापे आपकी phone पर जाके setting यहापे नहीं होगा save सारा आपका WhatsApp नहीं रहेगा वीडियो आच लागे है तो एक like जरूर करते हैं